नमस्ते दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरी यूट्यूब चैनल के एमपी एजूकेशन पे आज हम सिखेंगे कि रेश्टोरंट में या होटेल में आप इंगलिश में कैसे बात कर सकते हो दोस्तो इस वीडियो में आपको रेश्टोरंट इंगलिश में पूरी जानकारी मिलेंगी कि आपकी रेश्टोरंट में एंटरी होती है आपका टेबल कैसे बुक कराना है वेटर के साथ कैसे बातचित करनी है और अपना खाना कैसे ओडर करना है और लास्ट में बिल पैमेंट कैसे करना है ठीके दोस्तों वीडियो को देखते रहिए फर्स्ट इज एंटर इन दर रेस्टोरंट रेस्टोरामें प्रवेश वेटर सेज हाई केन आई हेल्प यूँ हाई क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ सुरेश सेज अ टेबल फॉर फोर प्लीज चार लोगों के लिए टेबल चाहिए वेटर सेज वी आर फुली बुक्ड एट दे मॉमेंट कुड यू वेट फॉर फिफ्टेन मिनिट्स इस वक्त अंदर जगह नहीं है क्या आप पंदरा मिनिट वेट कर सकते है सुरेश सेज ओके ठीक है वेटर सेज कैन आई गेट यूर नेम मैं आपका नाम लिख लू सुरेश सेज माई नेम इस सुरेश मेरा नाम सुरेश है वेटर सेज मिश्टर सुरेश यूर टेबल इस रेड़ी प्लीज कम धिस वे मिश्टर सुरेश आपका टेबल तयार है कुरूपिया इस तरफ आईए सुरेश सेज इट इस टू डार्क हियर कैन वी हैव टेबल बाई दे विंडो प्लीज इस तरफ बहुत अंधेरा है क्या हमें खिड़की के पास टेबल मिल सकता है सुरेश सेज चैन यू मैक शूर इट्स अ क्वाइट टेबल देख लेना कि हमारे टेबल के पास सान्ती हो सुरेश सेज डू यू हैव आई चैर फोर अ चाल्ड बच्चे के लिए उचे वाली कुर्सी है वेटर सेज शूर सर जरूर सर अब अता है दुसरा पोइंट ओडरिंग फूड खाना ओडर करना चलिए खाना ओडर करते है वेटर सेज चैन आई टेक यूर ओडर क्या मैं आपका ओडर ले सकता हूँ सुरेश सेज येस वाट्स डोसा एक्जटली हाँ ये डोसा क्या होते है वेटर सेज अडोसा इस राइस पैनकेक ओरिजिनेटिंग फ्रॉम साउथ हिंडिया इडिस मेट फ्रॉम ब्लैक ग्राम एंड राइस डोसा एक दक्षिन भारतिय वानगी है जो उरत डाल और चावल से बनती है सुरेश सेज इस डिस सर्ड विथ ग्रेवी इसके साथ रसा होता है वेटर सेज येस इस सर्ड विथ सामबर जी इसे सामबर के साथ देते है सुरेश सेज इस टू स्पाइसी ये बहुत तीखा होता है वेटर सेज नो सर नहीं सर सुरेश सेज वाट एल्स डो यू रिकमेंड तुम और क्या खाने के सला करते हो वेटर सेज अवर मंचुरियन इस वेरी पोप्यूलर हमारा मंचुरियन बहुत मश्हूर है सुरेश सेज तु ही वाइफ वाइफ वट दो यू सेज शुजाता शुड वी गो फर मंचुरियन क्या बोलती हो सुजाता मंचुरियन ले ले सुरेश सेज ओके वी विल हैव वन डोसा एंड वन मंचुरियन ठीक है हम एक डोसा ओर एक मंचुरियन लेंगे waiter says I am sorry but manchurian is not available right now माफी चाहता हूँ पर अभी manchurian उपलब्द नहीं है सुरेश says in that case can we have malai kofta? उस हाल में हमें malai kofta मिल सकता है waiter says yes sir what would you like to have in breads? जी sir आप रोटी में क्या लेना पसंद करेंगे? सुरेश says 2 बटर नान and 2 रुमाली रोटी, 2 बटर नान और 2 रुमाली रोटी waiter says yes sir can you drink butter milk? हाँ sir क्या आप चाच पिएंगे? सुरेश says give us 4 glasses of butter milk right now हमें 4 गिलास चाच अभी ला दो waiter says okay your food will be served in 15 minutes I will get your butter milk right now ठीक है आपका खाना 15 minutes में आ जाएगा और आपकी चाच अभी लाता हूँ तीसरा point है wait for food on the table, table पर खाने की रहा देखते हुए सुरेश says to his child baby it's a salt shaker not your toy बेबी ये नमक दानी है ये तुमारा खिलोना नहीं है सुरेश says to his child don't play with fork you will hurt yourself काटे से मत खेलो चोट लगा लोगे सुरेश says to his child baby don't pull the table cloth baby table का कपड़ा मत खीचो सुरेश says to waiter excuse me we have been waiting for over one hour for our food हेलो हमें खाने का इंतजार करते एक घंटा हो गया है waiter says I am sorry sir let me check in the kitchen I will write back माफी चाहता हूँ sir मैं रसोड में देखता हूँ मैं बस अभी आया waiter says it will just five more minutes I am sorry for the delay बस पांच मिनट और लगेंगे देरी के लिए माफी चाहता हूँ हमारा चौथा पॉइंट है food arrives on the table खाना टेबल पर रहा गया waiter says is everything okay सब ठीक है सुरेश says can I get some ice cubes my butter milk is not chilled मुझे कुछ ice cubes मिल सकती है मेरी चाच ठंडी नहीं है waiter says do you need anything else आपको कुछ और चाहिए सुरेश says please give me the salt मुझे नमक दो सुरेश says is the extra buttermilk charged और चाच लेते है तो उसके पैसे लगेंगे waiter says yes sir हाँ sir सुरेश says it should be free never mind I am good for now वो तो free होना चाहिए कोई बात नहीं मुझे अभी कुछ नहीं चाहिए अब बारी आती है dessert की खाने के बाद खाये जाने वाले मीठे को dessert कहते है waiter says would you like any dessert आप कुछ मीठा खाना पसंद करेंगे सुरेश says yes can I see your dessert menu हाँ आपका dessert menu मिलेगा सुरेश says I would like to order a banana pie मैं banana pie order करना चाहूँगा waiter says sure I get it now जरूर मैं इसे अभी लाया अब हमरा point है bill payment, bill चुकाना सुरेश says can we have the finger bowls क्या हमें finger bowl मिल जाएंगे सुरेश says can we have the bill, bill ले आओ सुरेश says rupees 2000 for the bill and rest is for you 2000 रूपिय बिल के और बाकी तुम्हारे लिए सुरेश says please give us mouth freshener हमें mouth freshener दो सुरेश says by the way food was delicious, pass my compliments to the chef वैसे खाना बहुत बढ़िया था मेरी तरब से शेफ की तारिफ कर देना waiter says thank you sir, धन्यवाद sir friends please subscribe my youtube channel के mp education दोस्तो मेरी youtube channel के mp education को subscribe करे मेरे वीडियो लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ शेर भी करे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद